हेलो फ्रेंड्स, TIWARY CLASSES में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, हम IGNOU के मास्टर डिग्री प्रोग्राम के सब्जेक्ट MHD अर्थात हिंदी विषय में m.a., इसका सब्जेक्ट MHD 2 अर्थात आधुनिक हिंदी काव्य का इकाई एक अर्थात भारतेंदु हरिश्चंद्र का काव्य पर इस वीडियो में चर्चा करेंगे। फ्रेंड्स, भारतेंदु हरिश्चंद्र से संबंधित हर एग्जाम में एक ना एक प्रश्न जरूर पूछा जाता है, इसलिए बेहतर होगा कि वीडियो को स्किप किए बिना पूरा देखिए ताकि भारतेंदु हरिश्चंद्र से संबंधित पूरा सिलेबस कवर हो जाए। इस वीडियो में हम भारतेंदु का भक्तिपरक काव्य, श्रृंगारपरक काव्य, आधुनिक कविताएं तथा समाज सुधार और नवजागरण से संबंधित काव्य का अध्ययन करेंगे। तो पहले देख लेते हैं भारतेंदु का भक्तिपरक काव्य। भारतेंदु युग को हिंदी साहित्य का नवजागरण काल और स्वयं भारतेंदु हरिश्चंद्र को नवजागरण का अग्रदूत माना गया है। भारतेंदु युग से पूर्व के युग को हिंदी साहित्य में रीतिकाल के नाम से जाना जाता है। जैसे कि फ्रेंड्स आप जानते होंगे कि हिंदी में जो सबसे पहला जो समय था उसको आदिकाल के नाम से जाना जाता है। आदिकाल के बाद भक्तिकाल और उसके बाद रीतिकाल। और यहाँ पे जो हम लोग भारतेंदु हरिश्चंद्र का अध्ययन कर रहे हैं ये आता है आधुनिक काल में, अर्थात आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल और उसके बाद आधुनिक काल। तो जो भारतेंदु हरिश्चंद्र हैं इनको नवजागरण का अग्रदूत माना गया है या आधुनिक काव्य का अग्रदूत माना गया है। जो रीतिकाल था तो इस काल में कविता विलासिता के पंख में डूबी हुई थी। इस काल में अधिकांश कवि राज्याश्रित दरबारी तथा श्रृंगार वृत्ति के रसिक कवि थे। उन्होंने दरबारों में राजाओं और मनसबदारों की चाटुकारिता में उन्हें प्रसन्न करने में, हंसाने में, चमत्कृत करने, उनकी रंगरलियों को और मधुर बनाने के लिए काव्य के परंपरागत लक्षण के आधार पर कविता का सृजन किया। अर्थात ये जो प्रवृत्तियां हैं ये रीति काल की प्रवृत्तियां हैं, जहाँ पे अधिकतर कवि दरबारी थे, राजा के दरबारों में रहते थे, राजा के प्रशंसा में कविताएं लिखते थे, काव्य का रचना करते थे। ठीक है, रीतिकाल के विपरीत इस आधुनिक युग में हिंदी कविता का विषय रूप, भाव, भाषा के स्तर पर पुरानी केंचुल उतारकर नया रूप धारण करने का प्रयास करती है। कविता दरबारों से निकलकर सीधे जनता के साथ संबंध स्थापित करती है। इन सब प्रयासों में भारतेंदु हरिश्चंद्र एक अग्रणी साहित्यिक की भूमिका निभाते हैं।
भारतेंदु हरिश्चंद्र ने नाटक, कविता, निबंध आदि कई साहित्यिक विधाओं को अपनी रचनात्मक अभिव्यक्ति का माध्यम बनाते हुए और पत्रकारिता द्वारा साहित्य और समाज के संबंधों को नए ढंग से समझने समझाने का प्रयास किया। भारतेंदु की कविताओं का एक बड़ा अंश भक्तिपरक कविताओं का है। भारतेंदु ने काव्य की जिस सुदृढ़ परंपरा को विरासत में हासिल किया, उसमें विशाल भक्ति काव्य शामिल है। अपने जीवन काल में उनकी काव्य रचना का आरंभिक हिस्सा धार्मिक कविताओं के रूप में परंपरा पालन करते हुए सामने आता है। यद्यपि उनकी ये कविताएं भी राष्ट्रीय जागरण की मूल प्रवृत्ति से किसी न किसी रूप में प्रभावित नजर आती है। अर्थात भारतेंदु जो परंपरा था, पुराना जो परंपरा था, उससे कन्नी काटकर आगे बढ़ना नहीं चाहते थे। वे चाहते थे कि उस परंपरा का पालन किया जाए, उस परंपरा में जो अच्छाई है उसको परखा जाए, देखा जाए और फिर आगे बढ़ा जाए। उनकी प्रमुख भक्ति परक कविताएं भक्त सर्वस्व, प्रेम मालिका, वैशाख महत्व, प्रातः स्मरण मंगल पाठ, देवी छद्मलीला, रानी छद्मलीला आदि है। यहाँ पर कुछ काव्यों का नाम याद रखना जरूरी है, ठीक है। भक्त सर्वस्व में राधा और कृष्ण के प्रति भक्त की भक्ति भाव की व्यंजना करते हुए पुराणों के अनुसार उनके चरण चिन्हों का वर्णन है। वैशाख महात्म्य, इसमें वैशाख महीने के स्नान की महिमा का वर्णन है। वैसे ही अन्य कविताओं में भी राधा कृष्ण के प्रेम का, प्रेम के महत्व का, ईश्वर के प्रति निवेदन का, राधा कृष्ण के मिलन का वर्णन किया गया है। उनकी कविताओं में सगुणवादी परंपरा का ही अनुकरण दिखाई देता है। यहाँ पे ये शब्द समझ लेना जरूरी है, सगुणवादी। जैसे कि आप जानते होंगे कि भक्ति काव्य को दो शाखाओं में बांटा जाता है, सगुणवादी तथा निर्गुणवादी। सगुणवादी अर्थात जो भगवान के साकार रूप का विश्वास करते हैं, और निर्गुणवादी अर्थात जो भगवान को निर्गुण निराकार मानते हैं। तो यहाँ पर भारतेंदु हरिश्चंद्र वो सगुणवादी परंपरा का ही अनुकूलन अनुकरण करते दिखाई देते हैं। भारतेंदु पारिवारिक संस्कारों और अपने मत के अनुसार स्वयं को सगुण भक्ति के पक्ष में खड़ा करते हैं।
19वीं शताब्दी में बंगाल से सामाजिक धार्मिक नवजागरण की जो लहर उठी, उससे धार्मिक काव्य परंपरा के अनुपालन पर कई प्रश्न लग गए। धार्मिक सामाजिक सुधारवादी आंदोलन, धर्म की रूढ़िवादिता, अंधविश्वास, धर्म द्वारा प्रेरित सामाजिक कुरीतियों का जोरदार खंडन करके समाज सुधार पर बल देने का कार्य हो रहा था। भारतेंदु हरिश्चंद्र पर भी इसका प्रभाव पड़ा। उन्होंने भी ऐसी मान्यताओं के विरुद्ध में कविताएं लिखी। अर्थात यहाँ पे 19वीं शताब्दी में बंगाल में जो नवजागरण की प्रक्रिया चल रही थी, जैसे आर्य समाज के संस्थापक जो थे दयानंद सरस्वती, या फिर ब्रह्म समाज के राजा राम मोहन राय, ऐसे ईश्वर चंद्र विद्यासागर, सभी सामाजिक सुधार के आंदोलन जो चला रहे थे, इनका प्रभाव भारतेंदु हरिश्चंद्र पर भी पड़ा। स्वामी दयानंद एवं उनके आर्य समाज द्वारा मूर्ति पूजा, ईश्वर के सगुण रूप का विरोध उन्हें नहीं जचता था। क्यों? क्योंकि वे सगुणवादी थे और यहाँ पर जो आर्य समाज का जो सिद्धांत था उसके अनुसार ये मूर्ति पूजा, ईश्वर के सगुण रूप का विरोध किया जाता था, तो ये भारतेंदु हरिश्चंद्र को नहीं जचता था, किंतु उसके सामाजिक सुधारों का ये समर्थन करते थे। इसी प्रकार ब्रह्म समाज की धार्मिक मान्यताओं के यदि वे विरोधी थे तो उनकी सामाजिक सुधार की मान्यताओं के पक्षधर भी थे। ब्रह्म समाज के सामाजिक आंदोलन के भी वे पक्षधर थे। विधवा विवाह, विदेश गमन, अंतरजातीय विवाह आदि को भी इन्होंने अपनी स्वीकृति दी थी। इनके अलावा भारतेंदु के विभिन्न धर्मों के बारे में लिखी गई जो कविताएं हैं, जो जैन, सिख, इस्लाम आदि धर्मों के महत्व को भी स्वीकार करती है। सभी धार्मिक मत मतांतरों के आलोचनात्मक दृष्टि से परखने के बाद वह इसी नतीजे पर पहुंचे कि सभी धर्मों की मूल दृष्टि एक ही है। मत मतांतरों पर झगड़ने से कोई लाभ नहीं। सभी को अपने अपने मतों को मानते हुए दूसरे मतों का या दूसरे धर्मों का आदर करना चाहिए। इसलिए उन्होंने एक ऐसे मार्ग की कल्पना की जिसमें आडंबर रहित ईश्वर भक्ति का मार्ग सभी के लिए सुलभ हो सके। उनकी धार्मिक कविताएं धार्मिक काव्य की परंपरा को धार्मिक समन्वयवाद या धर्मनिरपेक्षता की सिद्धांत की ओर विकसित करने का प्रयास करती है। अब देख लेते हैं भारतेंदु का श्रृंगारपरक काव्य। प्रश्न पूछा जाता है कि भारतेंदु का श्रृंगारपरक काव्य की विशेषताओं को बताइए, या फिर दोनों को एक साथ मिला के पूछा जाता है भक्तिपरक काव्य और श्रृंगारपरक काव्य। तो चलिए श्रृंगारपरक काव्य को देख लेते हैं।
भारतेंदु से पूर्व का जो काल वो हिंदी साहित्य के इतिहास में रीतिकाल के नाम से जाना जाता है, अर्थात ये आधुनिक काल से पहले रीतिकाल था। इस काल में लिखा गया हिंदी काव्य रूढ़िबद्ध, भोगवाद, श्रृंगार रस से युक्त सामंतादि वर्ग का अनुरंजन करने वाला काव्य था। इस काल के कवियों को समाज हित, लोक कल्याण, नीतिवादिता से कोई लेना नहीं लेना देना नहीं था। वह जन सामान्य से पूरी तरह कटा हुआ काव्य था, इसलिए इस काव्य को अंधकार युग, नैतिक पतन और सुसुप्ति का काल कहा जाता है। ठीक है, अर्थात रीति काल को अंधकार युग, नैतिक पतन तथा सुसुप्ति का काल कहा जाता है। भारतेंदु ने परंपरा का अनुपालन करते हुए प्रकृति सौंदर्य, प्रेम सौंदर्य और श्रृंगारिक रचनाएं भी लिखी है। भक्ति के क्षेत्र में सूर अर्थात सूरदास और श्रृंगार के क्षेत्र में बिहारी उनके प्रिय कवि रहे हैं। बारहमासा, होली आदि पर भी भारतेंदु की कविताएं हैं, लेकिन रीतिबद्ध कवियों की भांति उनकी प्रेम सौंदर्य, श्रृंगार पर कविताएं किसी राज दरबार या मनसबदारों की चाकरी में नहीं लिखी गई। भारतेंदु इन कविताओं में भी पूरे स्वच्छंद, मस्त और लोकमन लोकजन से नाता जोड़ने में प्रयासरत दिखाई पड़ते हैं। प्रेम सरोवर, प्रेमाश्रु वर्णन, प्रेम तरंग, देवी छद्मलीला आदि उनकी श्रृंगार परक रचनाएं हैं। ऐसा प्रतीत होता है भारतेंदु परंपरा का अनुपालन करते हुए इन काव्यों की रचना की। वह परंपरा से कन्नी काटकर आगे बढ़ना नहीं चाहते, बल्कि उसे अपनाकर उसमें से अच्छा बुरा पहचान कर ही वह अपने समय से जुड़ना चाहते थे। भारतेंदु का श्रृंगार रस का जो काव्य है रीतिकालीन कवियों से कई बातों से भिन्न है, जिसको देख लेते हैं। तो पहला क्या हुआ, उन्होंने रूढ़िबद्ध काव्य नहीं लिखा। वह सामंतों के अनुरंजन के लिए लिखा गया काव्य नहीं है। वैसे ही उसमें बिहारी की तरह चमत्कार लाने की प्रवृत्ति नहीं है। उनके काव्य में घनानंद की तरह स्वच्छंदतावादी प्रवृत्ति है। जैसे कि आप जानते होंगे कि रीति काव्य जो है वो कई तरह का होता था, जैसे रीतिबद्ध, रीति मुक्त, इस तरह से। तो यहाँ पर जो घनानंद जो थे वे रीति मुक्त काव्य का रचना करते थे, अर्थात स्वच्छंद प्रकृति से काव्य रचना करते थे। तो भारतेंदु की जो श्रृंगार परक रचनाएं हैं वो घनानंद की तरह ही स्वच्छंदतावादी प्रकृति की प्रवृत्ति की है। वह ऋतुओं के जीवन चित्रण की पृष्ठभूमि में राधा कृष्ण की प्रेम लीला का, विरह मिलन का चित्रण करते हैं। उनके प्रेम की पीर घनानंद की पीर की तरह पाठक के मन को प्रभावित करती है, क्योंकि वो दिल से निकली हुई वाणी है। उनमें संवेदनशीलता का पुट अधिक है। वह घनानंद की तरह प्रेम के मार्ग को कठिन बताते हैं। उनके श्रृंगार काव्य पर राजस्थानी, पंजाबी, उर्दू, गुजराती आदि भाषाओं पर लिखे गए प्रणय काव्य का प्रभाव है। उन्होंने लोक संगीत, गांव में प्रचलित राग रागिनी का भी प्रयोग किया है। उसमें लोक तथा परंपरा का समन्वय दिखाई देता है। इस प्रकार भारतेंदु का श्रृंगार काव्य सिर्फ परंपरा का पालन करना नहीं है, वो अपने समय, अपने समाज, अपने देश की परिस्थितियों के प्रति जागरूक थे। अपने युग के दबावों को महसूस करने वाले संवेदनशील साहित्यकार थे। अतः उन्होंने देश के प्रति अपनी पीड़ा को वाणी दी है। अब देख लेते हैं भारतेंदु की आधुनिक कविताएं। अधिकतर जो प्रश्न है इसी सेक्टर से पूछे जाते हैं, अर्थात भारतेंदु की आधुनिक कविताएं। लेकिन जो प्रश्न है ये कई तरह से पूछे जाते हैं। सबसे अधिक जो पूछे जाते हैं वो है भारतेंदु के काव्य में देशभक्ति और राजभक्ति के अंतर्द्वंद का सोदाहरण विवेचना कीजिए। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग देशभक्ति से संबंधित काव्य भी देखेंगे, राजभक्ति से संबंधित काव्य भी देखेंगे और समाज सुधार से संबंधित काव्य भी देखेंगे। ठीक है, तो चलिए देख लेते हैं। तो पहले देख लेते हैं राजभक्ति। राजभक्ति अर्थात क्या हुआ, जो देश के जो राजा हैं या देश के जो सरकार है उसके प्रति भक्ति। तो उस समय का जो समय था उसमें भारत में पहले तो कंपनी का शासन था, ईस्ट इंडिया कंपनी का, और उसके बाद जो अठारह सौ सत्तावन का जो क्रांति हुआ उस क्रांति के बाद भारत में अंग्रेजों का शासन हो गया। तो अर्थात ये भारतेंदु हरिश्चंद्र तो पहले जो अंग्रेज शासक थे उसके प्रति खुद को वफादार मानते थे, ठीक है, और उनके गुणगान के लिए जो कविताएं लिखी गई उन्हें राजभक्ति की कविताएं कहा जाता है। ठीक है, समझ लेते हैं ये राजभक्ति और फिर राजभक्ति से धीरे-धीरे उनकी कविताएं किस तरह से देशभक्ति की ओर परिवर्तित हुई। राजभक्ति कविताओं में भारतेंदु की उन कविताओं को लिया जा सकता है जो उन्होंने ब्रिटिश शासनाध्यक्षों, ब्रिटिश राज के बारे में लिखी है। भारतेंदु ने प्रथम कविता महारानी विक्टोरिया के प्रति अल्बर्ट की मृत्यु पर अठारह सौ इकसठ ईस्वी में लिखकर उनके प्रति सहानुभूति प्रकट की।
प्रिंस ऑफ वेल्स के बीमार पड़ने पर, प्रिंस के रूसी राजकुमारी के साथ विवाह होने पर तथा प्रिंस के भारत आने पर उनके सम्मान में भी कविताएं लिखी। यही नहीं, प्रिंस ऑफ वेल्स को भारत का दुख जानने के लिए आया हुआ मानकर उनके सामने भारत की पीड़ा को भी व्यक्त करते हुए कविताएं लिखी हैं। भारतेंदु की ऐसी कविताओं के आधार पर उन पर ब्रिटिश राज के प्रति वफादार होने का आरोप भी लगाया जाता रहा है, लेकिन वस्तु स्थिति ऐसी नहीं है। महात्मा गांधी ने भी तो व्यक्तिगत व्यवहार के स्तर पर अंग्रेजों से कभी बिगाड़ नहीं किया और उनका अनेक अवसरों पर सत्कार किया। तो 19वीं शताब्दी के एक राजभक्त परिवार के सदस्य से ये आशा क्यों करनी चाहिए कि वह उपनिवेशवाद विरोधी वैचारिक संघर्ष में सभी अंग्रेज को एक ही नज़र से देखेगा और उनसे मानवीय रिश्ते तोड़ लेगा। ठीक है, ये उपनिवेशवाद, उपनिवेशवाद क्या होता है कि अगर कोई देश दूसरे देश पर अपने फायदा के लिए शासन करे तो उसे उपनिवेशवाद कहा जाता है। तो पहले पहले तो ये समझ में नहीं आया कि अंग्रेज जो थे वो भारत को लूटना चाहते थे या भारत पे स्वच्छ तरीके से प्रशासन चलाना चाहते थे। तो भारतेंदु हरिश्चंद्र को भी ये समझना शुरू शुरू में दिक्कत आया, तो इसीलिए वे शुरू शुरू में राजभक्त ही बने रहे। अठारह से पूर्व अंग्रेजों की नीति भारत को सिर्फ लूटने खसोटने की रही। ठीक है, अठारह से पूर्व अर्थात जिस समय ईस्ट इंडिया कंपनी भारत का शासन करता था। ठीक है, लेकिन राष्ट्रीय संग्राम के बाद ब्रिटिश हुकूमत के आते ही अंग्रेजों की नीति में गहरा अंतर आ गया। तो क्या हुआ कि जैसे ही अठारह का क्रांति हुआ, उसके बाद जो शासन वो कंपनी के हाथों से सीधे ब्रिटिश सरकार के हाथों में चला गया और उसके बाद उनके नीतियों में भी कुछ बदलाव आया। अठारह के घोषणा पत्र में महारानी ने जो लंबे चौड़े वायदे किए थे उन्हें पढ़कर कोई भी ये नहीं कह सकता कि ब्रिटिश राज यहाँ लूट खसोट के मकसद से पांव जमा रही है। इसमें भी कोई दो राय नहीं है कि उस समय तक देश की राजनीतिक हालत ऐसी हो चुकी थी, नवाबों, राजाओं, सामंतदारों के आलसी शोषण परक प्रवृत्तियों से प्रजा बेहाल थी। सामाजिक बुराइयों, धार्मिक अंधविश्वासों से समाज पतन की ओर अग्रसर था। ऐसे में ब्रिटिश हुकूमत के द्वारा ज्ञान विज्ञान, नई तकनीकी, नए प्रशासन की तरकीबें, स्वच्छ प्रशासन के आश्वासन निश्चय ही मन को लुभाने वाले थे।
भारतेंदु ने Lord Lawrence, Lord Mayo, Lord Ripon के प्रति लेख, कविताएं लिखकर अपनी श्रद्धांजलि प्रकट की है। वो अकारथ नहीं है। लॉर्ड लॉरेंस ने देश की आर्थिक उन्नति के लिए बहुत कुछ किया। यह बात दिगर है कि ब्रिटिश सत्ता के ये सभी सुधार अपने पैर जमाने की चालबाज तरकीबों का ही एक दिखावटी हिस्सा था। ऐसे लॉर्ड मेयो ने भी अपने अल्प शासनकाल में देशी राजाओं और प्रजा का आदर अर्जित करने के अनेक कदम उठाए। सार्वजनिक जीवन से भ्रष्टाचार मिटाने की व्यवस्था भी मेयो ने की थी। लॉर्ड रिपन ने अपने शासनकाल के दौरान सुधार के जितने कार्य किए, उन्हीं के कारण उन्हें इतनी प्रशंसा मिली। ध्यान देने की बात है कि भारतेंदु अंधे राजभक्त नहीं थे। लॉर्ड हेस्टिंग्स, लॉर्ड लीटन के प्रति उनकी आलोचनात्मक टिप्पणियां इस बात की गवाह है। लॉर्ड लीटन के शासनकाल में लगभग 50 लाख से भी अधिक लोगों की अकाल मृत्यु हुई थी। उनके कुशासन की अनेक त्रुटियों की भारतेंदु ने कटु आलोचना की है। अब देख लेते हैं देशभक्ति से संबंधित कविताएं। तो पहले पहले जो भारतेंदु का समझ था वो राजभक्ति का था, इसलिए उसी से संबंधित कविताएं लिखते थे। अब जब ब्रिटिश शासन का पोल खुलने लगा, कलई खुलने लगी, तब इनको समझ में आया कि नहीं, ये तो क्या लूट खसोट के मकसद से ही भारत आया है। ठीक है, अब देख लेते हैं अठारह से 1881 तक, यानी कि लॉर्ड रिपन के शासन शुरू होने तक भारतेंदु की राजनीतिक समझ इसी प्रकार की थी कि वे जनता के दुखों, पीड़ाओं, बदहाली को कभी प्रिंस ऑफ वेल्स के द्वारा, कभी लॉर्ड के द्वारा महारानी तक पहुंचाने का अनुनय विनय करते रहे और महारानी को जनता का हित रक्षक मानते रहे। बाद में उपनिवेशी साम्राज्यवाद की सुधारवादी नीति की कलई उसके सामने उतरती गई। इस बात को समझ गए कि साम्राज्यवाद सामंतवाद के साथ मिलकर वही पुराना लूट खसोट का खेल खेल रहा है और जनता की वास्तविक तकलीफों को दूर करने का उनका इरादा पाक साफ नहीं है। वे यह भी देख रहे थे कि अंग्रेजी सत्ता ने जनता और अपने बीच ऐसे लोगों की एक जमात को प्रश्रय देकर खरीद लिया है जो अंग्रेजी सत्ता के न्यायिक होने का बिगुल बजाते रहे और बदले में लूट का एक हिस्सा हासिल करती रहे। इसलिए विजय बल्लरी और विजयिनी विजय वैजयंती में भारत के दुख कष्टों का तो खूब वर्णन है, किंतु कहीं पर भी महारानी तक इन दुखों को पहुंचाने का आह्वान नहीं है।
विजय बल्लरी अफगान युद्ध के समाप्त होने पर और विजयिनी विजय वैजयंती मिस्र विजय के बाद लिखी गई, लेकिन दोनों कविताओं का मूल लक्ष्य राजभक्ति प्रदर्शन नहीं, बल्कि राजभक्ति को आधार बनाकर अंग्रेजों के शोषण अत्याचार को उद्घाटित करना है। वस्तुतः ये औपनिवेशिक सुधारवाद से मोह भंग की कविताएं हैं। अर्थात भारतेंदु हरिश्चंद्र को अच्छे तरह से समझ में आ गया कि अंग्रेजों का ये जो नीति है वो किस लिए है। भारतेंदु की यही बदली हुई समझ नए जमाने की मुकरी में भी दिखाई देती है। वे कहते हैं, भीतर भीतर सब रस चूसे, हंसी हंसी के तन मन धन मूसे, जाहिर बातन में अति तेज, क्यों सखी सज्जन नहीं अंग्रेज। उपनिवेशवादी सुधारवाद की पोल इस मुकरी में पूरी तरह खुलकर सामने आ जाती है। अंग्रेज लड़ाई झगड़े से नहीं, हंसकर चालबाजियां करके लूटने में लगे हैं। अब देख लेते हैं राष्ट्रीय चेतना, अर्थात राजभक्ति, फिर देशभक्ति और अब राष्ट्रीय चेतना से संबंधित कविता। विजयनी विजय वैजयंती कविता जो मिस्र विजय के उपलक्ष्य में लिखी गई थी, किंतु प्रकारांतर से औपनिवेशिक अंग्रेजी राज्य की चालबाजियों, झूठे आश्वासनों को नंगा करती चलती है। मिस्र विजय का अभिनंदन करते हुए अचानक भारत का ऐतिहासिक गौरव भीम अर्जुन नकुल सहदेव की याद, भारत की वर्तमान दुर्दशा का वे वर्णन करने लगते हैं। अब कोई ऐसा मौका खोना नहीं चाहते जिसमें भारत की वास्तविक स्थिति, उसके लिए जिम्मेदारी आदि प्रश्नों के सामने न लाएं। मिस्र विजय का विजयोत्सव मनाने के लिए बनारस इंस्टीट्यूट की एक विशेष सभा अठारह सौ बयासी में बनारस के टाउन हॉल में हुई थी। वहीं भरी सभा में भारतेंदु ने एक कविता पाठ करते हुए कहा, जो भारत जग में रहियो सबसो उत्तम देश, ताही भारत में रहियो अब नहीं सुख को क्लेश। भारतेंदु की नज़र में भारत की ऐसी दशा का सबसे बड़ा कारण आक्रमणकारी अंग्रेज है। दूसरा कारण जनता की रूढ़िवादिता, धर्मांधता और सामाजिक रूढ़ियां है। तीसरा कारण आलस्य, अपव्यय, झूठी शान शौकत तथा चौथा कारण है उनकी कायर प्रवृत्ति। देशवासियों को यह कारण बताकर अपनी कविताओं में उन्हें फटकार भी लगाते हैं और सुधरने का आह्वान भी करते हैं। देश की उन्नति के लिए सब कुछ भूलकर, ऊंच नीच जाति को छोड़कर एक होने की प्रेरणा भी देते हैं। इस प्रकार कहा जा सकता है कि ब्रिटिश राज पर विश्वास से आरंभ करके भारतेंदु की राजनीतिक समझ औपनिवेशिक सुधारवाद, साम्राज्यवाद और सामंतवाद की चालाकियों को समझने में और उन्हें नंगा करने में सक्रिय हुई है। इसलिए भारतेंदु की कविताएं यदि एक और राजभक्ति का भ्रम पैदा करती है तो दूसरे ही क्षण देश की दुर्दशा के कारणों का खुलासा करते हुए राष्ट्रीय एकता के लिए जनता को एकजुट करने का आह्वान भी करती है। अब देख लेते हैं इसका अंतिम टॉपिक, समाज सुधार और नवजागरण। मध्यकालीन भारतीय समाज की रूढ़िवादिता, संकीर्णता, अंधविश्वासी चेतना को पश्चिमी ज्ञान विज्ञान के आलोक में झकझोर कर जगाने का काम बंगाल में राजा राममोहन राय, ईश्वरचंद्र विद्यासागर, केशव चंद्र सेन, स्वामी विवेकानंद आदि विद्वानों ने अपने हाथों में लिया था। बाल विवाह पर रोक, विधवा विवाह की अनुमति, नारी शिक्षा, अंधविश्वासों का नकार आदि सामाजिक क्रांति के स्वर गूंजने लगे थे। भारतेंदु यात्री के यात्रा के शौकीन थे। अपने छोटे से जीवन काल में उन्होंने देश के विभिन्न भागों की अनेकों यात्राएं की थी। बंगाल की यात्राओं का लाभ उन्हें वहां समाज सुधार की प्रगति देखकर मिला, जिसका खुले मन से स्वीकार कर हिंदी प्रदेश में वे ज्योति ले आए और खुलकर सामाजिक सुधारों का झंडा उठा लिया। सामंती संस्कारों के चलते भारतेंदु स्वयं रसिक मिजाज के थे। उनकी दो प्रेमिकाएं थीं, किंतु नारी के प्रति उनके दृष्टिकोण में बंगाल के नवजागरण मूलक आंदोलन का व्यापक प्रभाव पड़ा था। वे नारी शिक्षा के हिमायती थे, वेश्यागमन के खिलाफ थे, नारी को पुरुष के बराबर मानने के पक्षधर थे। स्त्री उपयोगी पत्रिका बाला बोधिनी का वे प्रकाशन भी शुरू किए थे। भारतेंदु ईश्वरचंद्र विद्यासागर के संपर्क में आए, जिन्होंने विधवा विवाह के पक्ष में पौराणिक ग्रंथों से काफी सबूत जुटाए थे। भारतेंदु स्वयं विधवा विवाह के समर्थक हो गए थे। वैदिकी हिंसा हिंसा न भवति एक रचना है उनका, में वे कहते हैं कि पति के नष्ट हो जाने पर, मर जाने, लापता हो जाने, नपुंसक हो जाने, पतित हो जाने पर, इन पांच प्रकार की विपत्तियों में पड़ी स्त्रियों के लिए दूसरे पति का विधान है। समाज की रूढ़िवादिता का विरोध करते हुए भारतेंदु शिक्षा और अपनी भाषा के प्रति उदासीनता के लिए चिंता व्यक्त करते हैं। अंग्रेजों का मकसद अंग्रेजी शिक्षा के द्वारा लोगों की ऐसी जमात खड़ा करना था जो प्रशासन में उन्हें सहयोग दे सके। भारतेंदु नवजागरण की अंग्रेजी शिक्षा का माध्यम के पक्षधर तो थे, पर वे चाहते थे कि लोग अंग्रेजी सीखकर विश्व के ज्ञान विज्ञान से परिचित हो। साथ ही हिंदी की उन्नति पर भी उन्होंने कहा, निज भाषा उन्नति अहे सब उन्नति को मूल, बिन निज भाषा ज्ञान के मिटेतना हिय को सूल। अंग्रेजी पढ़ने के पक्षधर होते हुए भी वे इस बात को स्पष्ट करते हैं कि अंग्रेजी के साथ साथ अपनी निज भाषा का ज्ञान होना भी आवश्यक है। ठीक है, इस प्रकार आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कर सकते हैं। साथ ही अगर आप इस चैनल में नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस वीडियो में मेरे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।